नमस्कार गुडलक टिप्स में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ अर्पित दोस्तों रोज लेकर आते हैं हम आपका दैनिक राशिफन बदाएंगे क्या नया होने वाला है आज आपके दिन में आपका दिन अच्छा हुगा क्या लाब दिलाएगा साथी बताएंगे आपकी परेश्यान इसे बसने के कुछ आसान से टैप्स और पावर मनते आपके अपने कारिकर्म गुडलक टैप्स में दोस् zas나 क्या करना है आज आपके दिन को सफल बनाने के लिए साथी क्या कहता है आज का आपका राशिफन बताने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियों में मौजूद है जाने माने जोते शचारे पंडित मुकेशा स्री पंडिजी आपको बहुत-बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियों में जैशी किशना जैमाता की जैशी हरी आप अंडिजी से जान सकते हैं आपकी परिशाओनी और मुश्किलों से निकलने का हथ बस कुछ आसान से उपायों के साथ बस आपको हमें कॉल करना है हमार नमबर लगातर आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है कॉल करने के साथ बस आपको हमें अपना नाम, जन्म की तारीख, जन्म का समय और जन्म का स्थान बताना है तो देर किस बात की है? उठाइए अपना फोन और कर दीजह में कॉल चलिए उससे पहले जान लेते हैं आपके सितारों के हाल और आपकी टारों की चाल गुल्लक टिपकारकम के सभी दशकों पर भागवान शी, हरी का, मा बगला मुकी का, मा लक्ष्मी का आशिरवाद और कपदस्टी हमेशा बनी रहे, आप सभी का कल्यान हो आईए जानते हैं कि कैसी रहेगी आज के दिन आपके ग्रहों की चाल, आपके सितारों की चाल नहीं आज के देनिक राशी फल के साथ में, तथम जो राशी हुआ है, मेश राशी, मेश राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज के दिन कल क्या होगा इसके बारे में सोचकर आज का समय, आज का दिन बरबाद मत करिएगा, खराब मत करिएगा आज ना आप अपने मन की बात किसी को बताएं और ना ही किसी और की भेत पूनिया निजी बात पर अपनी और से कोई टिका टिपनी करें आज के दिन की सफलता के लिए है रे मुंग पानी में भीगो कर गवमाता को खिलाएगा दिन अच्छा कुछ देगा अगली जो राशी वो है व्रशव राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं आज आपकी जो उल्जने हैं समस्याएं हैं अरचने हैं रुकाउटे हैं उनको दर किनार करके अपने काम को निप्टाने में पूरी पूरी कोशिश कीजिएगा और कोशिश करेंगे तो निश्यत तोर पे दिन बहुत अच्छा बीतेगा कोशिशों में कमी मत कीजिएगा आज के दिन के सफलता के लिए शिव मंदिर में नंदी को गुड कभोग वश्य लगाईएगा अगली ज़राशी हुआ है मिथुन राशी मिथुन राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं आज आपकी जो कारिशेली है उसमें थोड़ा सा बदला होगा दूसरों के विवाद में जंजट में या जगडे में फसने से बचिएगा आज का गुरू मंतर थोड़ा बोलें अच्छा बोलें वहन सावधानी से चलाएं आज के दिन की सफलता के लिए वगाण गणेजी को दुर्वा जड़ा कर दिन की शिर्वात कीजिएगा पंडी जी आगे की राश्यों की तरो बढ़ने से पहले हमें एक मेल ले लेते हैं हमारे पास मेल आए था है रोहिताज जी का जैपूर से पंडी जी इनकी जन्म की तारिख है 23.04.1993 और जन्म का समय है शाम का छह बच कर 23 मिनट का पंडी जी इक तो अपने भविश्य के वारे में जानना चाहते हैं और अपने पिता का व्यपार कब जॉइन करें उसके वारे में पूछना चाहते हैं आपसे देखिए पिटा आपकी जन्म कुर्ली में मंगल की मादशा चल रही है मंगल आपकी जन्म कुर्ली में नीच का ह के बिठाए फरवरी दोजार सोला के पश्चात आपके जीवन में काफी परिवर्तन आएगा तो वैसे तो जब भी आप जॉइन करना चाहते हैं आप कर सकते हैं क्योंकि आपकी जन्म कुली में प्रॉफिट हाउस का जो ऑनर है वो सूरे उच्च का होके बैठा निश्यत और आप एक सफल व्यापारी बन सकते हैं नोकरी में अक्सर इस्थिरता रहेगी लेकिन आपका भागेश वो दास्त है साल में एक बार अपने वजन के बराबर गुर्का दान अवश्य कीजिए हो सके तो दिपावली से पहले-पहले अपने पिता के वैसाय को जोइन कर सके तो इससे अच्छा और कुछ नहीं होगा पंडीजी अभी के लिए कॉल ले लेते हैं हमारे साथ अभी जुडगे हैं राकेश जुडगे हैं अलवर से उनकी जन्म की तारीक है 18 1968 और जन्म का समय है रात का नौ बच कर 30 मिनट का राकेश जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है ह एक दो वैसे आपकी जनम कुली में जो समस्या है वो यह है है एक तो वैसे आपकी जनम से तूला राशी थी तूला राशी पर शनी के साढ़े साथ ही चल रहे है साड़े साथ साल का एक नेगिटिव पीरिड आपका खत्म होके अब आपका एक बैतरीन समय शुरू होने वाला है ये समझे कि आप अगले मैने से ही अगस से ही आपके जीवन में काफी चेंजेज आ रहे हैं पॉजिटिव चेंजेज आ रहे हैं आपकी जनम कुली में दो ग्र कर देते हैं बलकि धन में भी कमी कर देते हैं तो यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन में संपून रूप से भाग्य का पून सुक बना रहे है धन का पून सुक बना रहे तो एक तो नियम मान दीजे कि रोज आपको साथ बार हनमान चालिसा का पाट करना है सरसू के देल क दीपक जलाकर और मंगलार और शनीवार दोनों दिन आपको सुंदर कांड का पाठा वश्य करना है सरसो के तेल का दीपक जलाकर यही आपके लिए एक राम बान इलाज है जो कि आपकी सभी समस्याओं से आपको मुक्ति दिला सकता है उसके अलावा कालसरप दोश है जब भी आपको समय मिले एक बार आप उजन चले जाएए योग्याचारी के अरिजेशन में सरप्रदोश की शान्ति करवा लीजी निशित तोर पे इन सारा लुपाय से आपको शेघरी नोकरी के शेतर में सफलता प्राप्त होगी अपने पती राजकुमार जी के लिए पूछा चाहती है राजकुमार जी की जन की तारीक है पच्च ग्यारा उन्ने सो चेतर और जन्म का समय है दोपहर का तीम बचकर पैतालेस मिनट का जी बेटा पन्डी नमस्कार जैशी किष्णा मेरे पती के बारे मेरे पती को पंधार जोग नोकरी करते हूं और वो वो जाते हैं क्या मैं बिजनस करूं तो कोई बिजनस इनके ले है कि वो कर्शत के इस बिजनस को देखो बेटा अपके हजबिन को 18 साल की राहू की मादशा चल रही थी वो चल रही थी अगस्त 1977 सी और अगले मईने 21 अगस्च सн 2015 को 18 साल की राहू की मादशा इनकе खतम हो रही राहू की मादशा इस तरह का समय होता है जब इनसान को अक्सर संगश करना पड़ता है उतार चड़ाव देखना पड़ता है तो इनका जो एक नेगेटिव टाइम था वो अब खतम होने वाला है अगले महीने इसके बाद 16 साल की गुरू की मादशा शुरू होगी इनके जीवन का सर्वसिस्ट समय जब इनका जो इंकम सोर्स है वो बढ़ेगा लोहे को छोड़कर और सफेची जो दूद वगरा के वैपार को छोड़कर ये कोई भी काम करें तो निश्चे तोर पे इनका सफलता प्राप्त होगी फैंसी आइटम लिडिस आइटम इस तरह का काम पर्स वगरा का, इस तरह का काम भी कर सकते हैं ट्रेडिंग करें, मैनिफیک्टिरिंग नहीं करनी, कोई मशीन वगरा नहीं लगा नहीं बस इदर से माल उठाया उदर माल दिया इस तरीके काम को अगर करते हैं तो इसमें कोई दोराय नहीं कि आगे आने वाला समय इनको एक सफल वैपारी बना सकता है कुणली अच्छी किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं समय खराब था अब ये समय निकल गया है थोड़ा वैपा अपने पती रगुईर जी के लिए पूछने चाहती है उनकी जन्म की तारीक है साथ ग्यारा उन्ने सो इक आसी और जन्म का समय शाम का साथ बजे का सुनिया जी अपका स्वागत है अपने सावाल पूछे ये पूछना है कि मेरे पती कब लगेगी सरकार नौकरियो गेरा औ देखे सुनिया बिटा आपकी जन्म कुली ये जो जन्म कुली भेजी आपके हजबन की इनकी जन्म कुली में सरकारी नौकरी के योग कम और प्राइविट नौकरी के योग जादा हैं बुद की मादशा इनको वैसे चल रही है लेकिन जन्म कुली के अंदर अगर देखते है तो सूर है इनकी कुंडले में नीच का होके बैठा है सभी ग्रहों के जो स्वामी है भगवान सूर प्रतिक्ष में दिखते वे देवता हैं वो यदि नीच के हो जाए तो जीवन में अक्सर अपमान अप्यश का भी सामना करना पड़ता है तो एक तांबे का कड़ा इनको रईवार के दिन सीधे हाथ में धारन करवा के रखिए और प्राइविट नोकरी के अंदर या अपने वेपार के अंदर अगर मेनत करेंगे तो निशित तोर पे इनको ज्यादा सफलता मिलेगी आने वाला समय जो है सन 2016 इनके जीवन का एक टर्णिंग येर साबित हो सकता है मैनत करें निशित तोर पे फायदा होगा निमित रूप से भगवान सूरे के अराधना करें उसके साथ साथ में पास में को शनीमंदीर हो तो वा शनीवार को जा के शनी भगवान को तेलरपन करें और प्रातना करें इसी प्रकार से सरल से उपाए इनके जीवन में काफी को सुख ला सकते है पंडीजी अभी के लिए एक और सूनिया जी जुड़ी है हमारे साथ दोसा से ही उनकी जन्म की तारीक है 23.12.1985 और पंडीजी जन्म का समय पता नहीं है उन अपना सूनिया जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे शो में अपना सवाल पूछिए जी हलो पंडीजी जैशी किशना जैशी किशना बेटा पंडीजी मैं जाना चाहूंगी मेरी एक पांच साल की छोटी बेटी है तो आप मुझे बता पाएंगे क्या मेरे बेटे का योग है नहीं है बिटा एक तो एक्जेक्ली चुकी आपका टाइम नहीं है इसलिए इस डिफिकल्ट या तो आपकी बेटी की डेटा उब बर्थ मिलती या आपके पती की डेटा उब बर्थ और टाइम पूरा मिलता तो शायद कैलकुलेशन ज़्यादा अच्छी हो सकती है आपकी अगर जो समय के इसाब से डेट के इसाब से अगर कुल्डी देखते हैं उसके साथ साथ में प्रश कुल्डी देखते हैं तो निशित तोर पे संदोजार सोला में आपको पुतरतन की प्राप्ती हो सकती है इसमें कोई दोराई नहीं काल सब दोश आपकी जनम कुल्डी में हैं तो जब ऐसे लोगों को जीवन में मिलता तो सब कुछ है लेकिन थोड़ा देर से थोड़ा रुकाउटों के साथ में तो एक बार अपने हस्बिन के साथ में जाके उजन जाके वहाँ पे सब दोश की शांती करवा लीजी और अगर नहीं करवाते तो आने वाले सावन के मैंने में हर सोमवार को आप शिवलिंग के उपर नागनागिन का जोड़ा चांदी का जो बना हुआ वर्पन करें अभिशेक करें और भुगान भुलेनाच से प्राथना करें कि आप पुतर रूप में 1292 और पंडी इनने जनम का समय पता नहीं नाएं रश्ओ आपका बहुत-बहुत-बहुत सौगा थे हमारे शुम में अपने सवाल पूचे नहीं से जानना चाहते तो नहीं नहीं है अगर समय होगा तो प्रेडिक्शन जो है वाक्यूरेट हो सकेगा और समय नहीं तो एक हम म पासकतें, तो आप कोशिश करिए कि जनम तारीक के साथ में जनम समय आवश्य दीजिए, जहां तक रोहित आपका सवाल है, आपकी जनम कुर्णी में मगा नक्षत्र का आपका जनम है, और मगा नक्षत्र गंडमूल नक्षत्र के अंदर आता है, पैदा होते ही, यदि सताइस दिन में इसकी पूजा हुई हो तो अति उत्तम नहीं हुई है तो एक बार इस गडमून लक्षत की मगा लक्षत की पूजा करवा लिजी सासाथ में मंगल शनी दोनों एक साथ बैठे हैं यदि आप जीवन में सफलता प्राप्ट करना चाहते हैं शारीर इकार्थिक मानसिक दामपत्य सुख पून रूप से प्राप्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहला काम यह है योग गयाचारी के निदेशन में खेजडी के पेड के डंड के साथ में फूजा करवाई है बाकि आपकी जनम कुर लिए अच्छी है आपके जीवन का बैतरीन समय दिसंबर 2015 के पश्याद शिरू होगा यानि 2016-2017 आपके जीवन का टर्णिंग एर साभी तुरूब चलिए अभी के लिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं क्या कुछ खास है करक सिंग और कन्या राशी वाले जातकों के लिए करक राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं आज जितने भी आपके एफर्ट से उसमें निशित और पर आपको लक का सपोर्ट मिलेगा विश्वाश रख कीजिएगा अगली जो राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं आज क्या करना है यह स्पुस्ट नहीं होगा क्योंकि मन में बहुत सारी बाते एक साथ चलने की उमीद है लेकिन यदि आप खुद को कंट्रोल में रखेंगे तो बहुत हद तक आप आज के दिन को सफल बना सकते ह बिजनेस में लाबदा एक बड़े सौधे मिलेंगे आज के दिन की सफलता के लिए बैल को गोड़ो और हरी सबजी अवश्य खिलाईएगा अगली जो राशी हो है कन्या राशी कन्या राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं आज आपकी जो विनम्रता और आपकी जो वेवार दान करेंगी न्यू प्लानिंग आज हो सकती है निश्य तोर पे जो आप काम का स्काज है आपका उसमें जो आपको अर्चने दिखाई दे रही थी उन अर्चनों में आज काफी सुधार होता हुआ आपको दिखाई देगा आज के दिन की सफलता के लिए किसी जरत्मन को नवर्शे कीजिए चलिए वक्त उचला एक छोटे से ब्रेक का लेकिन आप कहीं मत जाएगा जल्द वापस लॉटते हैं गुड़ लग टिप्स में